हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Swadist Chulha plus life में। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आलू न्यूट्रेला की सब्ज़ी, जिसको हम बनाने हैं, बनाने वाले हैं बहुत ही स्पेशल तरीके से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देख सकते हैं ये हमने लिया हुआ है न्यूट्रेला, जिसको हमने जो है दो तीन घंटे के लिए जो है भिगा लिया है। और उसके बाद जब हमारी न्यूट्रेला अच्छे से भीग जाती है तो हमने इसको अच्छे से हाथों में दबा के बढ़िया से जो है सारा पानी इनका निकाल लेना है। आप चाहें, अगर आपने भिगाई हुई नहीं है तो आप चाहें तो गर्म पानी में जो है बॉईल इसको कर सकते हैं दस मिनट के लिए, और ठंडा करने के बाद इस तरीके से आप निचोड़ सकते हैं टाइट हाथों से। तो अब यहाँ पे न्यूट्रेला हमारी तैयार है और देख सकते हैं। तो अब हम इसको करने वाले हैं मैरिनेट। तो मैरिनेट करने के लिए हमने यहाँ पे दही ऐड किया और उसके बाद अदरक लहसुन का पेस्ट हमने डाला है, कसूरी मेथी हमने डाली है जिसको हमने हल्का सा तवे पे भून लिया था और हाथों से हमने इसको बारीक मसल लिया है। और साथ ही साथ हल्दी यहाँ पे हमने डाला है और थोड़ा धनिया पाउडर हमने डाला है और थोड़ी सी टेस्ट के अकॉर्डिंग लाल मिर्च यहाँ पे हमने ऐड की है। और इसी के साथ थोड़ा सा नमक यहाँ पे हम ऐड करेंगे। तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें हम मैरिनेशन में जो है हमें जो है मैरिनेट करने के लिए सोया को, न्यूट्रेला को मैरिनेट करने के लिए चाहिए। और इसके बाद जो है हमें अच्छे से इनको सारी अच्छे से जो है मिक्स कर लेना है। तो यकीन मानिए जब इस तरीके से जब हम इसको मैरिनेट करते हैं तो इसी समय जो है मतलब इतनी अच्छी न्यूट्रेला से खुशबू आने लगती है कि मन करता है कि इसको ऐसे ही जो है खा लिया जाए। तो बहुत ही अलग हटके जो है सब्ज़ी बनती है। और जैसा कि आजकल टमाटर भी काफ़ी जैसे कॉस्टली हो रहे हैं, तो हमारी जो है यहाँ पे टमाटर की भी इस सब्ज़ी में हमें ज़रूरत नहीं होती है और बहुत टेस्टी सब्ज़ी बन के हमारी तैयार होती है। तो दही जब हम लेंगे बहुत ज़्यादा खट्टा यहाँ पे हमें नहीं लेना है, तो हमें इसे आधे घंटे के आसपास के लिए हमें छोड़ देना है। तो साथ ही साथ थोड़ा हमने प्याज लिया हुआ है, हरी मिर्च, कुछ खड़े मसाले और आलू यहाँ पे हमने काट लिए हैं, क्योंकि जब तक न्यूट्रेला के साथ आलू ना हो तो सब्ज़ी के स्वाद जो है मज़ा नहीं आता है। तो अब देख सकते हैं यहाँ पे हमने कुकर लिया हुआ है, क्योंकि हम सब्ज़ी को बनाने वाले हैं कुकर में। तो यहाँ पे हमने ऑयल गर्म कर लिया है और ऑयल हमें थोड़ा सा यहाँ पे ज़्यादा लेना है, तो दो बड़े चम्मच यहाँ पे हमने जो है तेल लिया हुआ है। इसमें हमने खड़े मसाले जैसे कि आप देख सकते हैं हरी इलायची है, एक बड़ी इलायची है और दो तीन लौंग हैं और काली मिर्च के दाने हैं, हींग है, तेज़पत्ता है और साथ ही साथ बारीक कटा प्याज और यहाँ पे हरी मिर्च हमने यहाँ पे डाल लिया है। तो इसमें जो है तेल में इनको हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए यहाँ पे हमें जो है जैसे ही हमारा हल्का प्याज जो है फ्राई हो जाता है तो जो हमने मैरिनेट जो हमने न्यूट्रेला रखी हुई थी मैरिनेट करने के लिए तो उसको यहाँ पे हम डाल लेंगे। हमने यहाँ पे जो है तेल की मात्रा इसीलिए ज़्यादा हमने यहाँ पर ली है ताकि जो हमारा न्यूट्रेला है वो भी हमारा अच्छे से यहाँ पे ऑयल में जो है भून सके। तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी मतलब यहाँ पे जो इसमें जो है तरी जो है पानी जो है बना हुआ है, बट हम जब इसको अच्छे से फ्राई करेंगे तो सारा का पानी हमारा यहाँ पे सूख जाएगा। और देख सकते हैं यहाँ पे हमने अच्छे से फ्राई किया और पानी हमारा सूख चुका है, जिससे न्यूट्रेला भी हमारी अच्छे से भून चुकी है। तो अब यहाँ पे हमने आलू डाला और इसमें हमने गर्म पानी यहाँ पे डाला हुआ है। तो गर्म पानी हमें डालना है और अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। साथ ही साथ कुछ मसाले भी यहाँ पे हम डालेंगे, जैसे हल्दी हमने डाली है और थोड़ा हमारा इसका कलर इन्हेंस करने के लिए यहाँ पे हमने जो है कलर मिर्च का यहाँ पे कश्मीरी मिर्च का यहाँ पे हमने यूज़ किया हुआ है और थोड़ा गरम मसाला हमने डाला है। तो आप भी टेस्ट के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे अपना मिर्च का और नमक का जो है यूज़ यहाँ पे कर सकते हैं। तो देखिए तो इस समय जब हम सब्ज़ी को बनाते हैं तो बहुत ही बढ़िया यहाँ पे हमारी खुशबू जो है आती है। और अब यहाँ पे हमें टेस्ट के अकॉर्डिंग वही नमक वगैरह ऐड कर लेना और थोड़ा पानी ताकि हमारी सब्ज़ी थोड़ी तरीदार यहाँ पे बने और जो हमें खाने में अच्छी लगे। और तो देखिए आपने जितना भी आप पसंद करते हैं, अगर आपको तरी ज़्यादा पसंद नहीं है, सूखी टाइप की भी आपको बनानी है तो उस हिसाब से सूखी, लटपटी या रसेदार जैसे भी आप बनाना चाहते हैं उस क्वांटिटी में पानी यहाँ पे हम ऐड कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमें ढक्कन लगा लेना है और एज़ यूजुअल जितना आप हर मतलब आलू पकने में समय लगता है वही एक से एक सीटी दो सीटी के आसपास हमें यहाँ पे लगा लेना है। और इस तरीके से हमारी जो है आलू न्यूट्रेला की सब्ज़ी मैरिनेट वाली जो सब्ज़ी से हम बनाया जाता है, बहुत मतलब स्वादिष्ट सब्ज़ी हमारी ये तैयार हो जाती है। तो आप देख सकते हैं कितना सुंदर यहाँ पे कलर आ रहा है, उतना ही सुंदर जो है खाने में ये लगती है। तो आई होप आप लोगों को मेरा रेसिपी या फिर वीडियो आपको पसंद आई होगी। और मेरी वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसके रिगार्डिंग अगर कुछ भी आप और जानना चाहते हैं तो प्लीज़ आप लोग कमेंट कर सकते हैं। तो thank you, thank you for watching.